Good morning to all. How are you? I hope you all are fine. आज हम मैथ्स का चैप्टर नाइन मेजरमेंट स्टार्ट करेंगे। मेजरमेंट मेजरमेंट मीन्स मापना, किसी चीज को नापना, उसका, उसकी लेंथ पता करना, उसके बारे में पता करना। तो अब हम मेजरमेंट के बारे में पता करेंगे कि किसको, कैसी ये चीज भारी है या हल्की है, लंबी है या छोटी है, मतलब उसका मेजरमेंट, उसकी लंबाई को नापना या उसकी, उसके वजन को नापना, तो इसको हम मेजरमेंट कहते हैं। चलिए अब देखते हैं। To express length in centimetres and metres, जो हम लंबाई है उसको सेंटीमीटर और मीटर में नापते हैं। वेट को हम ग्राम और वजन जो होता है उसको हम ग्राम और किलोग्राम में नापते हैं। और कैपेसिटी, कैपेसिटी को हम मिलीमीटर और लीटर में नापते हैं। जैसे वाटर, ऑयल, मिल्क, इनको हम लीटर और मिलीलीटर में नापते हैं। और वजन में, अ, वेट को, वेट को किलोग्राम में नापते हैं। और जो लंबाई होती है उसको हम मीटर और सेंटीमीटर में नापते हैं। Let's get started. Pick the correct words from the cloud and fill in the blanks. हमको fill in the blank, blank fill करने हैं। ये जो साइड में क्लाउड दिए हैं उसमें हमको से करेक्ट वर्ड पिक करना है। First, the monkey's tail is fill in the blanks then the dog's tail. जो ये मंकी की टेल है, मंकी की पूंछ है, डॉग की टेल से कैसी है, लॉन्गर है या शॉर्टर है? तो डॉग की टेल से जो मंकी की टेल है वो लॉन्गर है, तो यहाँ पर हमने लिख दिया longer, L O N G R, longer. Now two, the zebra is fill in the blanks then the cat and the cat is fill in the blanks then the zebra. अब है लाइटर और हेवियर, लाइट मतलब हल्का और हेवियर मतलब भारी। तो जो जेब्रा है वो केट से कैसा है, हेवियर, तो फर्स्ट लिख देंगे the zebra is heavier than the cat and the cat is lighter than the zebra. जो केट है वो लाइटर है जेब्रा से। Now the bucket holds fill in the blanks water than the tub. The tub holds fill in the blank water than the bucket. अब आप बताइए कि वाटर किसमें ज्यादा आएगा, टब में कि बकेट में? तो बकेट में कम आएगा और टब में ज्यादा वाटर आएगा। तो जो the bucket holds fill in the blanks water than the tub, तो बकेट में टब से कैसा पानी आएगा, ज्यादा कि कम? तो कम आएगा, इसलिए यहाँ पर हम लिख देंगे less. The bucket holds less water than the tub and the tub holds more water than the bucket. जो टब है उसमें बकेट से ज्यादा वाटर आएगा। इस टाइप से हम पिक्चर देख के बता ले, पता कर सकते हैं कि कौन सी चीज लॉन्गर है, कौन सी चीज शॉर्टर है, कौन सी हैवियर है, कौन सी लाइटर है, किसमें ज्यादा कैपेसिटी है, किसमें कम कैपेसिटी है। इस टाइप से हम पिक्चर से बता सकते हैं।
लेकिन जब हमको पिक्चर के अलावा लंबाई नापना है तो हम कुछ अमानक इकाइयाँ, जैसे जिन जिनसे हम चीज़ें नापते हैं। कभी कभी आप देखिए कि आप आपकी पेंसिल की लेंथ कैसे नापते हैं तो आप पेंसिल की लेंथ इस टाइप से हैंड स्पैन से नापते हैं। हैंड स्पैन से हम पेंसिल की लेंथ नापते हैं, क्योंकि हमको सेंटीमीटर मीटर कभी कभी नहीं पता होते हैं या हमारे पास नहीं होता है तो हम हैंड स्पैन से नापते हैं तो इसको बोलते हैं हैंड स्पैन। जब हम इस तरीके से नापेंगे, इस तरीके से नापेंगे तो हमारे जो ये थंब है, थंब से लेके लिटिल फिंगर तक की डिस्टेंस कवर होती है तो इसको हम बोलते हैं हैंड स्पैन। और हमारी जो एल्बो है, एल्बो से लेकर हैंड से तक की जो डिस्टेंस नापते हैं, इसको बोलते हैं हम क्यूबिट। और जब हम एक कदम चलते हैं तो उतनी दूरी को बोलते हैं हम पेस। तो अब देखिए हम हैंड स्पैन से क्या क्या नाप सकते हैं। The length of one side of this text book. अब हमारी जो ये टेक्स्ट बुक है, इसका एक साइड हम हैंड स्पैन से नाप सकते हैं। The side of table, table को हम क्यूबिट में नाप सकते हैं, एल्बो से लेके फिंगर तक की डिस्टेंस को से। और pace, the length of the classroom, हम क्लासरूम की जो लेंथ है किससे नाप सकते हैं? पेस से नाप सकते हैं। Now unit of length, length लंबाई की इकाई। जब हम लंबाई को नापते हैं तो उसके पीछे क्या लिखते हैं? तो जब हम standard unit of the length क्या है? मीटर। जब लंबाई नापते हैं हम तो मीटर में नापते हैं। जैसे कभी आप कहीं शॉप पे कभी कुछ कपड़ा खरीदने गए तो आप कपड़ा किस किसमें लेते हैं? मीटर में। तो जो यूनिट है लेंथ की वो क्या है? मीटर। अब मीटर को वन मीटर को हम हंड्रेड सेंटीमीटर में डिवाइड करते हैं तो उसको बोलते हैं वन मीटर को हम किसमें डिवाइड करते हैं? हंड्रेड सेंटीमीटर में। हंड्रेड सेंटीमीटर मिलके वन मीटर बनता है। जैसे आप सभी ने स्केल देखी है, आप सभी के पास स्केल है, तो देखिए जो ये वन से लेके टू तक की जो डिस्टेंस है, जीरो से लेके वन तक मिलाएँगे तो ये बन गया वन सेंटीमीटर, ये टू सेंटीमीटर, ये three centimetre, four centimetre, five centimetre, इस टाइप से ये सेंटीमीटर होते हैं। और वन एक सेंटीमीटर के अंदर टेन मिलीमीटर होते हैं, एम एम होते हैं, टेन मिलीमीटर होते हैं। एक सेंटीमीटर में टेन मिलीमीटर होते हैं और वन मीटर में हंड्रेड सेंटीमीटर होते हैं। तो unit of the length, length की यूनिट क्या है? मीटर है। The unit centimetre is used to measure the length and width of small objects. जो सेंटीमीटर है वो हम कब यूज करते हैं? छोटे छोटे ऑब्जेक्ट की लंबाई नापने के लिए। जब सेंटीमीटर का यूज छोटे ऑब्जेक्ट की लंबाई नापने के लिए होता है। अब यहाँ देखिए शॉर्पनर के बारे में क्या लिखा है। A sharpener measures about two centimetre. जो ये शॉर्पनर है वो दो टू सेंटीमीटर के लगभग होगा। अबाउट मीन्स उसकी एग्जैक्ट लंबाई नहीं बताई है, मतलब एग्जैक्ट नहीं है, उसके नियर है, उसके लगभग होगा।
Your forefinger measures about three centimetre जो आपकी फोर फिंगर है, छोटी है, वो इंडेक्स फिंगर है जो, वो थ्री सेंटीमीटर के लगभग होगी। लेकिन एग्जैक्ट थ्री सेंटीमीटर नहीं होगी, उसके नियर बाय होगी। या तो थ्री सेंटीमीटर से एक दो सेंटी एम एम ज़्यादा होगी या कम होगी, इसलिए यहाँ पर क्या लिखा है? अबाउट लिखा हुआ है। Now the unit metre is used to measure the length and width of bigger objects and shorter distance. जो ये है मीटर कब यूज़ करते हैं? जो ऑब्जेक्ट, बड़े ऑब्जेक्ट रहते हैं उनकी लेंथ नापने के लिए और थोड़ी सी दूरी नापने के लिए। तो हम क्या यूज़ करते हैं? Metre. The length of your classroom is about ten metre. जैसे आपके क्लासरूम की लेंथ कितनी है? Ten metre. The length of sari is about six metre. जो साड़ी की लेंथ होती है वो कित, कितनी होती है? सिक्स मीटर होती है। Now given below are some tools used for measuring length. अब लेंथ नापने के लिए हम क्या क्या यूज करते हैं? मेजरिंग टेप, टेप आती है घर बनाते टाइम जब जो जिससे हम नाप लेते हैं वो होती है मेजरिंग टेप। मीटर रॉड, जब हम कपड़ा खरीदने जाते हैं तो वो शॉप वाले अंकल मीटर रॉड होती है, उससे वो मीटर से नाप के कपड़ा काटते हैं तो वो होती है metre rod. And ruler, ruler means scale, जो हम कंपास बॉक्स में यूज करते हैं, इनसे हम चीजें नापते हैं। डू you know, क्या आप जानते हैं? The world's smallest fish measures about the same length as the nail of your little finger. जो दुनिया की सबसे छोटी मछली है उसकी लंबाई आपकी जो सबसे लिटिल फिंगर है उसके नाखून के बराबर है। Now example, choose the correct unit of measurement for measuring the length of the object given alongside. अब हमको यूनिट पता करनी है कि कौन सी यूनिट आएगी। जैसे देखिए अब ये डोर है, डोर बड़ा आता है तो डोर की लेंथ हम, बिगर ऑब्जेक्ट है तो डोर की लेंथ हम मीटर में मेजर करेंगे, और जो ये फिंगर है ये छोटी है इसलिए इसकी लेंथ हम सेंटीमीटर में मेजर करेंगे। Now exercise 9.1, choose the correct units and write them in the boxes given. अब हमको करेक्ट यूनिट पता करना है कि सेंटीमीटर में लेंथ नापेंगे कि मीटर में। अब देखिए butterfly, the length of butterfly, butterfly छोटी सी आती है तो इसकी लेंथ हम कैसे नापेंगे? सेंटीमीटर में। The length, the height of a ladder, ladder मतलब सीढ़ी, जो लोहे की सीढ़ी होती है उसकी लेंथ हम किसमें नापेंगे? मीटर में, क्योंकि सेंटीमीटर में तो बहुत छोटी हो जाएगी। The length of a door curtain, अब जो घर के डोर का कर्टन होता है पर्दा, उसकी लेंथ किसमें नापते हैं हम? मीटर में। The length of your nose, आपकी नोज की लेंथ किसमें नापेंगे? सेंटीमीटर में, क्योंकि हमारी नोज तो छोटी सी है।
Now to fill in the blanks with the centimetre और मीटर। अब हमको सेंटीमीटर और मीटर में ये फिल करना है फिल इन द ब्लैंक्स को कि कौन सा ऑब्जेक्ट बिगर है, किसकी लेंथ हम मीटर में मेजर करेंगे और किसके लेंथ हम सेंटीमीटर में मेजर करेंगे। A the length of a door is, door की लेंथ कितनी होगी? डोर बड़ा होता है तो उसकी 3 metre. The length of a notebook is, अब ये नोटबुक इतनी बड़ी है, शॉर्टर ऑब्जेक्ट है, बिगर नहीं है, स्मॉलर ऑब्जेक्ट है, तो इसकी जो लेंथ है वो सेंटीमीटर में मेजर होगी। The length of a nail, आपके जो नेल है उसकी लेंथ का में मेजर होगी, छोटा है नेल इसलिए इसकी लेंथ सेंटीमीटर में मेजर होगी। And the length of a playground is, playground की लेंथ, प्लेग्राउंड तो बड़ा होता है तो लेंथ उसकी मीटर में मेजर होगी। इस टाइप से आपको ये फिल करना है। Thank you.